नमस्कार और सलाम, स्वागत है आप सबका इस नए वीडियो में। इस वीडियो में हम सीखेंगे एक नया फीचर एक्सेल में, जिसका नाम है फिल, और इसके अंदर हम कुछ ऑप्शंस देखेंगे। तो ये कहाँ मिलेगा आपको, सबसे पहले देखते हैं होम में एडिटिंग के अंदर यहाँ पर ये जो आइकॉन है ऑटोसम के नीचे, इसको हम कहते हैं फिल। और यहाँ पर जो हम इसके अंदर ऑप्शन देखने जा रहे हैं ये है series. तो इसके अंदर काफ़ी कुछ है। सबसे पहले हम शुरू करते हैं पहले सिनारियो के साथ। हमें पता है कि अगर हमें कंटिन्यूस नंबर जनरेट करना है तो हम कोई भी दो नंबर्स को इस तरीके से लिखते हैं, ज़रूरी नहीं एक से ही शुरू करें, और फिर अगर हमने ड्रैग कर दिया तो ये आ जाता है सीरियली, ये हमें पता है। अब इस टूल के ज़रिए भी या फीचर के ज़रिए भी हम ये नंबर्स जनरेट कर सकते हैं। किस तरीके से देखिए, स्टार्ट में जो भी नंबर चाहिए लिखिए, ज़रूरी नहीं कि एक ही हो, एंटर किया, लेकिन आपको वापस से उसके ऊपर कर्सर रखना ज़रूरी है क्योंकि वो बेस बनेगा आपका। फिर उसको सिलेक्ट करते हुए फिल में series करेंगे। सबसे पहले देखिए यहाँ पर आपको बताना है कि आपको रो में series चाहिए या कॉलम में। हमें कॉलम में चाहिए तो वर्टिकली चाहिए। फिर बस दो चीज़ें और, स्टेप वैल्यू एक है बाय डिफ़ॉल्ट। स्टेप वैल्यू मतलब क्या, इंक्रीमेंट कितने से करना है आपको, कितने से वैल्यू बढ़ाना है, तो हर वैल्यू यहाँ पर एक से बढ़ेगी। और स्टॉप मान लो मुझे दस पे करना है, ओके किया तो देखिए इस तरीके से सीरियल नंबर आ गए। ये फायदेमंद है जब आपको कोई नंबर जनरेट करने हैं और बहुत ज़्यादा नंबर जनरेट करने हैं, तो ये जल्दी से हो जाता है। और ये ज़रूरी नहीं कि आप एक से शुरू करें, मैं सौ से शुरू कर देता हूँ। इसका शॉर्टकट है alt E I S, columns किया और मान लीजिए फिर हम 150 पे रुक गए, तो देखिए आसानी से ज़्यादा से ज़्यादा नंबर आप कम टाइम में जनरेट कर सकते हैं। अब और चीज़ इसमें, जैसे मान लो मैंने 200 शुरू किया, alt E I S shortcut है, कॉलम्स किया, ये ज़रूरी नहीं कि हम हमेशा एक से करें, इसीलिए यहाँ पर स्टेप वैल्यू दिया है। मान लो मुझे हर वैल्यू को दो से बढ़ाना है, तो दो किया और 20 पे रुकना है, तो इस तरीके से दो से वैल्यू बढ़ जाएगी। तो आपके हाथ में कंट्रोल है कि कहाँ से शुरू करना है, कितने से बढ़ाना है और कहाँ स्टॉप करना है। पर ज़रूरी क्या है, जो आपका स्टार्ट वैल्यू है जो भी है उस सेल में आपको रहना ज़रूरी है, ताकि वो उसी के आगे फिर series को जनरेट कर सके। इस तरीके से कि यह पहला सिनारियो है नंबर्स जनरेट करने के लिए। आगे बढ़ते हुए और कुछ देखते हैं हम। अब यहाँ पर मान लो मैंने दो नंबर्स एंटर कर दिए, तो अगर मैंने ऑल्ट ई I S किया, अब आगे का जो हम देख रहे हैं, पहला था लीनियर, लीनियर मतलब एक ही पैटर्न में बढ़ रहा है। अब हम देखेंगे ग्रोथ, तो ग्रोथ के लिए आपको ट्रेंड पे टिक करना है। जैसे आप करते हो तो step value stop value inactive हो जाता है। क्यों? स्टेप वैल्यू इन दो नंबर्स के अंदर से वो जनरेट कर देता है क्या ट्रेंड है, और स्टॉप वैल्यू जहां तक आपने सिलेक्ट किया है वहां तक वो एंटर करेगा, इसलिए स्टॉप करने की जरूरत नहीं है आपको। ओके किया तो अब देखिए ये ट्रेंड जो था, ये दोनों में जो ट्रेंड था वो डबल था, इसलिए हर बार नंबर डबल होते जा रहा है पिछले नंबर के मुकाबले। और एक एग्जांपल ले सकते हैं, जैसे मान लो तीन नौ हो गया तो ये ट्रिपल का ट्रेंड है।
ग्रोथ किया, ट्रेंड ओके, इस तरीके से ट्रिपल हो गया नंबर। अब आगे बढ़ते हैं, डेट्स कैसे जनरेट करना है ये तो हम बगैर इस टूल के भी कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए मैंने लिख लिया कोई एक डेट, कोई भी लिख सकते हैं आप, और अगर हम इसको ड्रैग करते हैं तो सीरियली डेट्स वैसे भी आ ही जाते हैं। सेम चीज़ आप, यही चीज़ आप टूल के ज़रिए कर सकते हैं। कोई भी एक डेट लिखिए, ऑल्ट ई I S किया, कॉलम्स कीजिए क्योंकि हमें वर्टिकली चाहिए। अब वैल्यू कितने से बढ़ाना है, एक से बढ़ाना है, और यहाँ पर आपको स्टॉप में पूरा डेट लिखना ज़रूरी है इस तरीके से। मान लीजिए मैंने ये लिख दिया, तो देखिए मैं ऑटो फिट कर देता हूँ, ऑल्ट ओ सी ए शॉर्टकट है, या आप कॉलम पे डबल क्लिक कर सकते हैं। इस तरीके से जनरेट होंगे। और और एक चीज़ आपको ध्यान क्या रखना है, जैसे ही आप डेट करते हो तो उसने ऑटोमेटिकली देखिए डिटेक्ट कर लिया। जैसे डेट सिलेक्ट होता है तो डेट यूनिट्स एक्टिव हो जाते हैं, बाकी किसी चीज़ के लिए डेट यूनिट एक्टिव नहीं रहेगा। देखिए जैसे आप डेट करते तो ये है, लेकिन इसमें भी क्या है, कुछ ऐसा अलग नहीं है। हाँ, इसमें एक ज़रूर है कि स्टेप वैल्यू आप बढ़ा सकते हो, दो से किया, तीन से किया। लेकिन इसका और एक अच्छा एग्जाम्पल ये है कि मान लीजिए आपको वीकडेज चाहिए, मंडे टू फ्राइडे चाहिए, तो ये ऑप्शन काम का है। वीकडे किया और स्टॉप वैल्यू में हम मान लीजिए मैंने ऐसे कुछ लिखा, पूरा डेट लिखना है आपको, और कॉलम्स कीजिए ओके। तो यहाँ पर क्या होगा, अगर आप ऑटो फिट करते हैं तो यहाँ पर देखिए आठ के बाद ग्यारह आ गया, नौ और दस चले गया। इसी तरीके से पंद्रह के बाद अठारह आ गया, मतलब सैटरडे संडेज को इंक्लूड नहीं करेगा ये लिस्ट में। अब इसके बाद जो आता है वो है ऑटोफिल का एग्जाम्पल। ऑटोफिल मतलब क्या, जैसे हमने देखा है हम कोई मंथ का नाम लिखते हैं, शॉर्ट मंथ का नाम या फुल मंथ का नाम या वीकडे का नाम, तो जब ड्रैग करते हो तो जो लिस्ट आ रहा है ये भी एक ऑटोफिल, इसको हम ऑटोफिल कहते हैं। ऑटोमेटिकली क्या हो रहा है, वैल्यूज फिल हो रहा है। लेकिन यहाँ पर आपको आज मैं ये भी बताऊँगा कि ये आते क्यों हैं और इसका एक कारण भी है। जैसे कि मान लीजिए मैंने कुछ भी दूसरा लिख दिया, जैसे मान लीजिए इंडिया लिख दिया और मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि कंट्रीज के नाम अलग-अलग आएँगे, ऐसा नहीं हो सकता। यहाँ पर नाम रिपीट हो रहा है। अब ऑटोफिल हम इसके ज़रिए भी कर सकते हैं, ऐसी कुछ खास ज़रूरत नहीं है इसकी। लेकिन मान लीजिए मैंने जैन लिख दिया और सिलेक्ट किया, ऑल्ट ई I S किया, ऑटोफिल करके ओके किया, तो ये जनरेट होगा। तो इसमें कुछ अलग नहीं है, ऑटोफिल आप नॉर्मली भी कर सकते हैं। लेकिन हमें ये जानना है कि ये ऑटोफिल क्यों होता है। तो आज मैं आपको बताऊँगा। इसका कारण ये है कि ये जो नाम है मंथ के, ये पहले से ही सेव किए गए हैं एक्सेल के अंदर कस्टम लिस्ट में। तो कस्टम लिस्ट में जाने के लिए फाइल पे क्लिक कीजिए, यहाँ पर ऑप्शंस दिखेगा या मोर, उसके अंदर ऑप्शंस होगा। अब हम जा रहे हैं बैकएंड सेटिंग्स में, एडवांस्ड लेफ्ट साइड में नीचे स्क्रॉल करना है, एकदम बॉटम पे आ जाइए। देखिए यहाँ पर एडिट कस्टम लिस्ट है।
तो यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि ये सब नाम जो है ये एम्बेडेड है और इनको आप डिलीट नहीं कर सकते क्योंकि ये बिल्ट इन लिस्ट है। हमारी खुद की लिस्ट ऐड करने के लिए हम न्यू लिस्ट पे रख के इस तरीके से ऐड कर सकते हैं। मान लीजिए मुझे कंट्री के नाम चाहिए तो एक के नीचे लिख, लिख दीजिए इंडिया, यूके, यूएस ऐड। ये देखिए, ये एक तरीका है। दूसरा तरीका है, मान लो प्रोडक्ट्स के नाम चाहिए आपको, ऐसे लिख दिया मैंने। जस्ट मैं कुछ तरीके बता रहा हूँ, कॉमा कॉमा करके भी आप लिख सकते हैं इस तरीके से ऐड, या फिर आप क्या कर सकते हैं, सेल में से भी इंपोर्ट कर सकते हैं इस तरीके से। यहाँ पर क्लिक कीजिए और फिर इस तरीके से सिलेक्ट किया और इंपोर्ट किया तो आ जाएगा वो। तो ये अलग-अलग तरीके हैं। अब देखिए, अब मैं अगर इंडिया को ड्रैग करूँगा तो मुझे अलग-अलग नाम मिल रहे हैं। क्यों? क्योंकि जब आप ऑटोफिल करते हो, ड्रैग करते हो या ऑटोफिल करते हो fill series से, एक्सेल तुरंत क्या करता है, चेक करता है क्या ये आइटम किसी कस्टम लिस्ट का हिस्सा है। अगर वो है तो वो एक series जनरेट करेगा वहाँ से आगे। और ज़रूरी नहीं कि पहले आइटम से ही शुरू करे, कोई भी आइटम से आप शुरू कर सकते हो। तो ये फ़ायदेमंद कैसे होता है कि आपको बहुत सारे ऐसे चीज़ें बना के ए, मतलब चाहिए होती है, कंट्री के नाम, प्रोडक्ट के नाम या कुछ भी, एम्प्लॉयज़ के नाम, तो आपको टाइप करने की ज़रूरत नहीं, बस लिस्ट में ऐड करके रख दीजिए एक बार और हमेशा वो आप ड्रैग कर सकते हो। खास करके जब ज़्यादा लिस्ट है आपकी तो ठीक रहेगा ये। तो ये एक ऑप्शन है ऑटोफिल का। अब हमने समझा कि ये मंथ के नाम क्यों आते हैं इस तरीके से। और एक चीज़ है इसमें, एक टूल है या फीचर है। जैसे मान लीजिए हमने एक एग्जांपल देखा है बहुत पहले, जहाँ हमने left first name last name कैसे निकालना है देखा है। तो यहाँ पर एक ट्रिक का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे मैं कुछ नाम लिख देता हूँ, ऐसे कुछ भी नाम लिखते हैं हम, ऐसे नाम लिख दिया। अब मान लो इनमें से मुझे फर्स्ट नेम और लास्ट नेम अलग कर देना है, तो देखिए एक ट्रिक यहाँ पर आप किस तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। आप क्या कीजिए, सिर्फ फर्स्ट एम्प्लॉय जो है या पहला जो बंदा है उसका नाम लिख लिया, फिर यहाँ पर रेंज सेलेक्ट कर लीजिए, यहाँ पर series के नीचे देखिए फ्लैश फिल है, तो इतना ही किया आपने तो क्या कर देगा, इस पैटर्न के बेसिस पे वो नाम निकाल के देगा आपको। अब मान लो मुझे लास्ट नेम चाहिए तो मैंने लास्ट नेम लिख दिया और वापस से फ्लैश फिल किया, इस तरीके से उसने देखिए ये किया। थोड़ा सा यहाँ पर हो सकता है कि ये एक्यूरेट ना हो, बट काफ़ी हद तक ये चल जाता है। जैसे आप देख रहे हो यहाँ पर थोड़ा सा इसने अलग ला के दिया है, बट पैटर्न के बेसिस पे आप उसको बता सकते हो, रेंज सेलेक्ट करके आप फ्लैश फिल कर सकते हो। तो इतनी अलग चीज़ें हैं फिल में, और इसका शॉर्टकट याद रखिए, इसका शॉर्टकट है ऑल्ट ई आई एस, इस तरीके से। तो इतने सारे ऑप्शंस हैं, इनको जैसे भी आप चाहे इस्तेमाल कीजिए अलग-अलग तरीके से। इस वीडियो में इतना ही, देखने के लिए शुक्रिया, बने रहिए, धन्यवाद।